नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में लोग बात करने वाले हैं मोबाइल के पिता यानी कि टेलीफोन के आविष्कार के बारे में। टेलीफोन के आविष्कार के पीछे जो कहानी है वो काफ़ी मज़ेदार कहानी है दोस्तों, इसी के बारे में लोग चर्चा करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले जो टेलीफोन का जो आविष्कार किया था 10 मार्च अठारह में एलेक्जेंडर ग्राहम बेल ने किया था अपने सहायक टॉमस वाटसन की सहायता से। लेकिन कुछ इतिहासकारों का मानना यह भी है कि टेलीफोन का आविष्कार Elisha Gray ने भी किया था। तो आइए जानते हैं टेलीफोन का आविष्कार कैसे हुआ। दोस्तों ग्राहम बेल का जन्म 3 मार्च अठारह को स्कॉटलैंड में हुआ था। ग्राहम बेल अपने टेलीफोन के आविष्कार के लिए विश्व में काफ़ी प्रसिद्ध है, क्योंकि आप सभी जानते हैं आज की इस आधुनिक जीवन में मोबाइल हमारे लिए कितनी महत्वपूर्ण है। और मोबाइल की जो पहली नींव है या पहली सीढ़ी जो हम कहें वो टेलीफोन ही है। ठीक है, इनके इस आविष्कार ने पूरी दुनिया को बदल कर रख दिया, जो शायद आज हमारे हाथों में जो सबसे प्यारी चीज़ मोबाइल है, जिसे हम अपनी जान से भी ज़्यादा चाहते हैं, वो इन्हीं की देन है। एलेक्जेंडर ग्राहम बेल की माँ और पत्नी दोनों बहरी थी, जिस वजह से उन्हें ध्वनि विज्ञान यानी कि साइंस ऑफ साउंड में काफ़ी रुचि थी और ये इसी पर काफ़ी शोध करते रहते थे। ठीक है, ग्राहम बेल को इस बात का पता था कि टेलीग्राफ तार के जरिए ध्वनि के सिग्नल को एक जगह से दूसरी जगह पर भेजा जा सकता है, इसलिए इन्होंने इस पर शोध कार्य शुरू कर दिया। शोध कार्य के लिए इन्होंने अपने साथ एक सहायक, अपने मित्र सहायक थॉमस वाटसन को रखा, जिसने टेलीफोन की खोज के लिए ग्राहम बेल की काफ़ी मदद की। दोनों इसी पर घंटों काम करते रहते थे। काफ़ी समय गुजरा इस पर। बात 10 मार्च अठारह सौ छिहत्तर की है, 1876 की है, जब ग्राहम बेल अपने कमरे में और उनका सहायक वाटसन दूसरी मंजिल पर अपना काम कर रहे थे। बहुत दिनों से लगातार अलग-अलग यंत्रों को जोड़ने पर भी उनके तारों के जरिए ध्वनि संचरण में सफलता नहीं मिल पा रही थी। लेकिन उस दिन पता नहीं कैसा संयोग बैठा, तारों का ऐसा संयोजन बना कि काम करते करते ग्राहम बेल की पैंट पर हल्का सा ज्वलनशील पदार्थ एसिड गिर गया और उन्होंने दर्द से कराहते हुए वाटसन को मदद के लिए पुकारा और वाटसन ने उनकी आवाज़ को अपने पास रखे यंत्र से आते हुए सुना और इसके बाद यह कहानी इतिहास बन गई, क्योंकि इस दिन मोबाइल टेलीफोन का आविष्कार हो चुका था। क्योंकि वाटसन ने जो आवाज़ सुनी थी वो उस यंत्र से सुनी थी जिन पर वो काम कर रहे थे, यानी कि टेलीफोन पर। यह दो व्यक्तियों के बीच की पहली बार टेलीफोन पर की गई बात थी। इस बातचीत में ग्राहम बेल अपने सहायक वाटसन को कहते हैं, Mister Watson come here, I want to see you, यानी कि मिस्टर वाटसन यहाँ आओ, मुझे तुम्हारी ज़रूरत है। टेलीफोन की खोज के तुरंत बाद एलेक्जेंडर ग्राहम बेल ने इसका 7 मार्च अठारह सौ छिहत्तर को इसे पेटेंट करवा लिया और अठारह सौ सतहत्तर में एक टेलीफोन कंपनी खोली जो जल्द ही बहुत प्रसिद्ध हुई।
खूब पैसे कमाए। आज के समय में ग्राहम बेल की इस कंपनी को AT&T के नाम से जाना जाता है। ग्राहम बेल की इस प्रतिभा का अंदाज़ा इस बात से हम लगा सकते हैं कि मात्र तेरह साल की उम्र में उन्होंने ग्रेजुएशन कर ली थी, यानी वो ग्रेजुएट हो चुके थे। आपको ये जानकर भी हैरानी होगी कि सिर्फ 16 साल की उम्र में यह वैज्ञानिक एक म्यूजिक टीचर के रूप में काफ़ी मशहूर हुआ था और लगभग तेईस साल की उम्र में उन्होंने एक ऐसा पियानो बनाया था जिसकी मीठी आवाज़ काफ़ी दूर तक सुनी जा सकती थी। एक महाद्वीप के सिरे से दूसरे महाद्वीप के सिरे तक पहला टेलीफोन कॉल 15 जनवरी 1915 को हुआ था, जिसमें एलेक्जेंडर ग्राहम बेल ने थॉमस वाटसन से बात की थी। एलेक्जेंडर ग्राहम बेल उस समय अमेरिका के पूर्वी तट पर बसे न्यूयॉर्क सिटी में थे और थॉमस वाटसन पश्चिमी तट पर बसे सैन फ्रांसिस्को शहर में थे। टेलीफोन की खोज के बाद बेल ने अपने कमरे में टेलीफोन को रखना पसंद नहीं करते थे, क्योंकि उनके अनुसार यह उनके काम में बार बार बाधा डाला करता था। और ये बात मैं भी जानता हूँ और आप भी जानते हैं कि आज के समय भी जो मोबाइल है कितना हमारे जीवन को प्रभावित करता है, कितनी बार हमारे जीवन में कई समय आ, कई बार ये बाधा, हाँ मैं मानता हूँ ये हमारे जीवन के लिए एक उपयोगी वस्तु है, ज़रूरतमंद है, लेकिन कई बार ये हमारे जीवन में बाधा बन जाता है। एलेक्जेंडर ग्राहम बेल की मृत्यु एक अनजान बीमारी की वजह से हुई थी। उनकी मृत्यु के बाद पूरे उत्तरी अमेरिका की सभी टेलीफोन लाइनों को एलेक्जेंडर ग्राहम बेल के सम्मान के रूप में दो मिनट के लिए बंद कर दिया गया था। उनकी मृत्यु 2 अगस्त 1922 को कनाडा में पिचहत्तर वर्ष की आयु में हुई थी। दोस्तों, ये थी टेलीफोन के आविष्कार के पीछे की कहानी। कुछ लोग कहते हैं जब टेलीफोन का आविष्कार हुआ तब उन्होंने अपनी पत्नी से बात की थी, लेकिन ऐसा नहीं है, उन्होंने अपने दोस्त से बात की थी और उन्होंने कहा था, Mister Watson come here, I want to see you, कि मिस्टर वॉटसन यहाँ आओ, मुझे तुम्हारी ज़रूरत है, क्योंकि उन्हें चोट लग गई थी। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।